Hospital से Vlogging लोग कर कैसे लेते हैं? सो फ्रेंड्स आज जिसने खुद मैक्सिमम पोर्शन हॉस्पिटल से अपना दिखाया, वो ये आज कह रहा है। सो फ्रेंड्स बात करेंगे इनके वीडियो पे और welcome to my channel it's me Swati कैसे हैं आप लोग? आप लोगों को thank you so much आप लोग वीडियोस इतनी पसंद कर रहे हैं। तो देखिए, जैसे कि कल का दिन बहुत अच्छा था, कल आपको पता ही है, जो कामिनी जी और निकी जी, है ना, इनकी जो सासू माँ और ससुर जी की एनिवर्सरी थी और साथ साथ जो अजीत जी हैं, उनका बर्थडे भी था। और सोने पे सुहागा ये हुआ कि जो इतने टाइम से लोग एक फ्रेम में देखना चाहते थे, बहू, बड़ी बहू और सासू माँ को गले मिलते हुए, हक करते हुए, और साथ साथ जो अजीत हैं, वो भी अपनी माँ के पास गए, अच्छे से गले मिले तो बहुत अच्छा लगा उनको देख के, सारे सब्सक्राइबर्स बहुत खुश भी हुए, राइट। हालाँकि कल सेलिब्रेशन का तो वीडियो भी इनके चैनल पे नहीं आया है, और जहाँ तक इन्होंने भी अपनी वीडियो में बोला था, क्योंकि नानी जी कुछ टाइम पहले ही गई हैं, तो केक कटिंग वगैरह या सेलिब्रेशन ऐसा कुछ अजीत जी ने अपनी वीडियो में बोला था नहीं करेंगे। बाकी उनकी वीडियो में ही हमें एक्चुअली में पता चलेगा कि किस तरह से सेलिब्रेशन हुआ है, ठीक है, या फिर कुछ भी नहीं हुआ है। बाकी कल आप लोगों को पता ही है, जैसे मैंने आपको बताया था, जो जो ये देवरानी जी हैं यानी कि निकी, ये हॉस्पिटल में गई हैं, इन्होंने कुछ अपनी स्टोरीज में भी लगाया था, ठीक है, तबीयत ठीक नहीं है इनकी, सो आज इनका उसी पे वीडियो आया है, ठीक है। ये हॉस्पिटल से मैक्सिमम इन्होंने वीडियो बनाया है, और जब इन्होंने ये चीज़ बोली तो मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, क्योंकि खुद आप, आपके हाथ में कैम आ, फोन है, आप खुद Vlogging कर रहे हो, ठीक है, तो आप जब ये चीज़ बोल रहे हो ना, लोग पता नहीं कैसे हॉस्पिटल से Vlogging करते हैं, तो आप खुद ये जब चीज़ बोल रहे हो तो आपने क्यों हॉस्पिटल का व्लॉग दिखाया आज, है ना। तो ये बात गलत बोली आपने, क्योंकि आप खुद मैक्सिमम आज वीडियो जो आपने शूट किया हॉस्पिटल से किया है। मुझे कुछ टाइम पहले याद है कामिनी जी की जब थोड़ा गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हुआ था, वो हॉस्पिटल गई थी छठ पूजा के दौरान, ठीक है, तब भी बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाया था हॉस्पिटल से Vlogging ये, तो उस टाइम पे भी मैंने कहा था, क्योंकि आपको पता है कि केस में ना प्रूफ मांगे जा रहे थे, अगर वो करती तो प्रॉब्लम, नहीं करती तो प्रॉब्लम, ठीक है। और मैं वैसे इस चीज़ के अगेंस्ट हूँ, मैंने अपनी शायद पहले भी वीडियो में बोला है, बात यहाँ पे कामिनी जी या बात यहाँ पे निकी की नहीं है, बात यह है कि हॉस्पिटल में जाके जो लोग भी वीडियोस दिखाते हैं, क्यों दिखाते हैं या फिर नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है, और मेरे ख्याल से तो बिल्कुल नहीं दिखाना चाहिए, लेकिन काफ़ी व्लॉगर्स हैं। इनफैक्ट मैंने फ्लाइंग बीस्ट को भी देखा है जब इनकी वाइफ की प्रेगनेंसी थी, इवन आजकल प्रेगनेंसी को पूरा शूट किया जाता है, कैसे हॉस्पिटल्स में परमिशन मिल जाती है, बहुत सारे लोग, मतलब पूरी प्रेगनेंसी जर्नी मैंने लोगों की देखी है हॉस्पिटल में जब एंड का टाइम होता है कितने व्लॉग्स शूट कर लेते हैं। मुझे लगता है कि कंप्लीटली मना कर देना चाहिए हॉस्पिटल्स को कि यहाँ से आप दिखा ही नहीं सकते, राइट। तो चलिए, क्योंकि इनके अब देखिए जब इंसान के पेन उठता है, जैसे मैंने उस टाइम पे भी कहा था कामिनी जी की अगर गैस्ट्रिक इशू था उनके हुआ तो वो चली गई हॉस्पिटल फटाफट से और दर्द ज़्यादा था, ठीक है, और मेरे ख्याल से उन्होंने खुद अपना हाथ में फ़ोन लेके Vlogging वगैरह नहीं करी थी, कोई और ही शूट कर रहा था, I think उनका बेटा शूट कर रहा था। तो चाहे कामिनी जी हो, चाहे निकी हो, दोनों ने हॉस्पिटल में Vlogging करी है। और आज जब निकी ने ये बात बोली तो मुझे थोड़ा थोड़ा सा अटपटा लगा जब आप खुद काफ़ी वीडियो का जो पोर्शन है आपने हॉस्पिटल से शूट किया है, राइट। तो देखिए किसी के कुछ भी हो सकता है, जैसे मैंने कुछ वीडियो से मैं इनकी बोल रही हूँ कि इनकी तबीयत ठीक नहीं है, मेंटल हेल्थ सही नहीं है, फिजिकली बहुत वीकनेस है, इन्फेक्शन हुआ था पहले, कुछ मेडिसिन खाने को दी गई थी लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है। इनफैक्ट आज ये जब गई हैं हॉस्पिटल में, रवीना को लेके गई हैं, इन्होंने यही स्टार्टिंग में तो यही दिखाया इन्होंने, जैसे आ, सब सेली सब विश कर रहे थे तो ये भी आई हैं, इन्होंने भी अपनी सासू माँ को गले लग के विश किया है। जिस तरह से वहाँ पे हमने कामिनी जी का देखा था, ससुर जी को भी आशीर्वाद दिया। और साथ साथ हाँ, मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जो इनके जेठ हैं, यानी कि जो अजीत जी हैं, उनके उनको भी विश किया है बर्थडे का, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी कि यस, आपने अपना फ़र्ज़ निभाया, ठीक है, आपके बड़े हैं और जेठ हैं, अगर उनका बर्थडे है तो यहाँ पे ये नहीं है कि आ, मतलब उनको विश नहीं किया। मैंने खुद देखा था इन्होंने विश किया, फिर उन्होंने ससुर जी को भी विश किया। मस्ती मजाक चल रहा था जब ये गेट के बाहर खड़ी हो गई थी, जब एक बहुत बड़ी चुनरी लेके डराऊंगी कॉमेडी वगैरह करने के लिए, लेकिन वो नहीं डरे। उसके बाद ये फिर सुबह ऑटो में गई हैं रवीना को लेके। इनके हिसाब से इन्होंने ये चीज़ बोली कि आज जैसे मैं नहीं चाहती थी Anniversary है, मम्मी का पूरा दिन हॉस्पिटल में निकल जाए। हालांकि बाद में सास ससुर दोनों आए हैं हॉस्पिटल, ठीक है, दोनों आए हैं और इनकी मदर भी शायद बाद में आई है इनसे मिलने। और वहाँ पे पहुँच के इन्होंने अपना वेट चेक किया, वेट इनका चार किलो, I think साढ़े तीन चार किलो कम हो गया था। और साथ साथ जो बीपी का इशू है, बीपी इनका बहुत ज़्यादा लो हो गया था। इन्होंने पूजा पाठ करते ही फिर ये कुछ बेड पे थोड़ी देर बैठी, फिर ये हॉस्पिटल आ गई। जब इंसान अच्छा फील ना करे तो बिल्कुल अगर आपके घर के पास हॉस्पिटल है और अगर आपको ज़्यादा ही तबीयत ख़राब है तो डेफिनेटली हॉस्पिटल जाना चाहिए। उस टाइम पे हम ये नहीं कह सकते कि आपको हॉस्पिटल क्यों गए, लेकिन हाँ, जिस तरह से वहाँ पे ये पहुँच के इन्होंने जब ये चीज़ बोली तब मुझे थोड़ा फ़नी लगा कि आप खुद भी तो वही काम कर रहे हो कि हॉस्पिटल से लोग Vlogging कैसे कर लेते हैं। फिर वहाँ पे पहुँच के इनकी कोई सब्सक्राइबर भी आई हुई थी इनसे मिलने, और डॉक्टर ने फिर कुछ इनकी ड्रिप वगैरह लगी है, कैन्यूला लगा, और हालांकि नस नहीं मिलती थी लेकिन आज नस मिल गई आराम से, और सारी चीज़ें जो इंजेक्शन्स वगैरह चढ़े हैं और ग्लूकोज वगैरह चढ़ा है। थोड़ी वीकनेस थी शायद, मेरे ख्याल से वीकनेस की वजह से ज़्यादा, क्योंकि बाद में जब इनकी सासू माँ भी आ गई थी धनवी को लेके स्कूल से, जब धनवी आ गई थी तब बात बात हॉस्पिटल में आके तो ये बात चल रही थी पीछे, हमने सुनने में आया कि इसको कुछ नहीं हुआ है, बस वीकनेस है तो मैंने ये ड्रिप चढ़ा दिया है, ठीक है। साथ साथ ससुर जी भी इनको डांट रहे थे, बोल रहे थे कि तू कुछ खा मत, तू कुछ पी मत, है ना, क्योंकि इन्होंने कुछ टाइम पहले बोला था कि मैं कुछ खा खा नहीं पा रही हूँ काफ़ी टाइम से, वीकनेस है, इन्फेक्शन भी इन्होंने बताया था। तो बिल्कुल आपको अपनी सेहत का ध्यान रखने की ज़रूरत है, ठीक है। और आज की वीडियो में भी लोग इनसे यही कह रहे हैं कि अपनी सेहत का ध्यान रखो। एंड येस, आज इनके आठ लाख सब्सक्राइबर्स भी हो गए, तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलना चाहती हूँ कि येस, आप अच्छे से आगे बढ़िए, ठीक है। अपनी जो इतनी जर्नी है ना, आपने मेहनत से करी है बिल्कुल, जिस तरह से आप कह रही थी कि जब इंसान मेहनत करता है तो आँसू आ जाते हैं, मैं एग्री करती हूँ। लेकिन अब ना कोशिश करिए कि पूरे परिवार को एक लेके चलिए और हमेशा अगर देखिए गलती है तो आपको भी झुकना चाहिए। मेरे को लगता है बाकी इट्स अप टू यू हम यहाँ पे बोल सकते हैं, मेरा चैनल का माध्यम है, मैं समझा सकती हूँ। बाकी देखिए आपकी लाइफ है और मैं हमेशा से कहती हूँ ना कि आप अपना काम करिए, वहाँ पे वो जो जेठानी है वो अपना काम करे, अपने वीडियोस पे फोकस करे, ठीक है? बाकी आप लोग क्या सेटिंग्स करते हो अपने कमेंट्स में, क्या उन कुछ वर्ड्स को रेस्ट्रिक्ट करते हो, नहीं करते हो, क्या आपका अपने चैनल को चलाने का ध्यान मतलब क्या व्यू पॉइंट है, आप किस तरह से करते हो, ये आप लोग ही बेशक जानते हो, ठीक है? और मैंने जैसे पहले बोला है कि नेगेटिव कमेंट्स जिस तरह से आते हैं आप उनको ब्लॉक करिए, इस तरह से चीज़ें ठीक रहेंगी। और मैं यहाँ पे जो प्यारे व्यूअर्स हैं उनको भी यही कहना चाहती हूँ कि आप उनके व्यू जो चैनल पे आप उनका कंटेंट देखिए, जो कामिनी जी के सब्सक्राइबर्स हैं इनको हेट ना दे और इनके सब्सक्राइबर्स उनको हेट ना दे, राइट? तो यही था आज का वीडियो। और फिर ये मेरे ख्याल से आ, कह रही थी कि फिर बाद में जब सासू माँ आ गई थी, इनकी मदर भी आई हैं और बाद में वो मदर चली गई थी, इन्होंने कैब करा दी थी। और फिर जब ये लोग आ गए थे घर पे, इन्होंने यही बोला कि मम्मी पापा आ, मतलब आ, उनका भी मन नहीं था, उन्होंने केक कटिंग वगैरह नहीं करी क्योंकि नानी जी की डेथ के सवा महीने तक मम्मी का मन नहीं था कि मैं केक वगैरह कट करूं, तो सेलिब्रेट कुछ as such cake cutting cake cutting वगैरह नहीं करी। अब वहाँ पे मेरे को नहीं पता कामिनी जी की वीडियो क्योंकि अभी तक नहीं आया, उन्होंने किस तरह से सेलिब्रेशन हुआ है नहीं हुआ है, अगर हुआ है तो किस तरह से किया है, उनकी वीडियो के बाद ही मैं कमेंट करूंगी। तो यहाँ पे फिर अब ये बात इन्होंने बोली है कि पता नहीं किसकी नज़र लग गई, कोई यहाँ परेशान घूम रहा है, कोई वहाँ परेशान घूम रहा है। और जैसे हमारे घर में फंक्शंस थे, मतलब कुछ तारीखें बता रही थी नौ ग्यारह तो और एक और तारीख की, लेकिन हमेशा हम लोग अच्छे से सेलिब्रेट करते थे, लेकिन किसी की बुरी नज़र लग गई। तो इस तरह की चीज़ें ना बोलो, आप पॉजिटिव रहो भाई। इस तरह की इतनी नेगेटिविटी क्यों है, क्यों आप इतना गंदा सोचते हो, किसकी नज़र लगेगी भाई? अपना काम करिए, कोई नज़र नहीं होती, अपना मेहनत से काम करिए और सबको अपने आप को ना थोड़ा और ग्रो करिए, अच्छी अच्छी चीज़ें सोचिए, पॉजिटिविटी लाइए अपने अंदर, ठीक है? और दुनिया भी फिर आपको बहुत प्यार देगी, राइट? तो ये था इनका आज का वीडियो। बाकी लास्ट में उन्होंने यही बोला है धनवी का भी बर्थडे आ रहा है और देखिए क्या होता है, उसकी ड्रेस लेनी है, केक कटिंग वगैरह होगी नहीं होगी, ये तो आने वाले वीडियोस में ही पता चलेगा। क्योंकि देखिए नानी जी की डेथ के बाद कोई, मैं इन्होंने बोला कि मामा मामी जी की हमने सेलिब्रेशन नहीं करी थी। हालांकि मुझे लगता है जब मैंने इनकी लाइफ देखी थी उसमें वो बच्ची कहती मेरा परी वाला केक आएगा, तो बच्चों को ना बहुत मतलब क्यूरियोसिटी होती है, बहुत प्यार होता है, तो स्पेशली छोटे बच्चों को तो बिल्कुल, तो उनका ये लोग केक कटिंग करेंगे, बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, तो हमें आने वाला वक्त ही बताएगा, राइट? तो अच्छा लगा। अब जैसे हम मैंने कल भी ये बात बोली थी कि कल जब हमने अजीत को उनकी मदर के साथ देखा, कामिनी को अपनी सासू माँ के साथ देखा, गले मिलते हुए तो लोग भी बहुत खुश हुए, बहुत इमोशनल वीडियो था, सबकी आँखों में आँसू थे। इसी फ्रेम में जो देवर देवरानी जी जो मिसिंग दिख रहे हैं, पूरी फैमिली हमें एक फ्रेम में दिखे और मेरे को लगता है कि जल्दी ही हमें ये पूरी फैमिली एक साथ देखने को मिलेगी, राइट। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है आज की वीडियो में, ठीक है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग भी प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करिएगा और अच्छे अच्छे मैसेजेस करिए, किसी के लिए कोई गलत वर्ड यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन हाँ वीडियो के माध्यम से जो दिखाया जा रहा है, जो जहाँ गलत लगेगा उसको गलत ही बोला जाएगा, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye and take care.